नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूँ अपनी नई प्रकृती सीरीज एपिसोद 3 में और आज के इस एपिसोद में मैं आपको इंफोमेशन दूँगा प्रीज और प्लान्स के बारे में इस एपिसोद में आप उपसूरत वीडियो क्लिप्स के माद्यम से और जाला जानकारी ले पाएंगे पेड़ और पौदों के बारे में और ऐसे ही इंफोमेटिब नीचर प्रकृतिक ब्लॉग्स को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए बिना किसी देरी के हम आगे बढ़ते हैं एपिसोद के संपर में प्रकृति हमें कई भीड़ देती है जो कि हमें जीवन में हमेशा साहता करते हैं उनी में से पेड़ पौधे मोख्य हैं जो व्यक्तिके जीवन को बनाए रखते हैं तथा शुद्ध वातावरण प्रदान करते हैं जो एक स्वस्त जीवन के लिए महत्वपून होता है पेड़ पौधे हमारे जीवन के संतुलन के साथ साथ ही प्रकृति के संतुलन को भी बनाए रखते हैं पेड़ पौधों से ही प्रकृति की सुंदर्ता का तृष्य प्राप्त रखता है पेड़ पौधों के अभाव में प्रकृति का गोई अस्तित नहीं है मानव अपने जीवन के स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए और अपने उद्योगों को विक्सित करने के लिए पेड़ पौधों का विनाश कर रही है जो कि निकट भोविश में संकट के रूप में सामने आएगा पेड़ पौधों के अनेक उप्योग हैं ये हमें शुद्ध वायू के साथ साथ छाया, फल और इधन की लकड़ी भी देते हैं पर मानव स्वार्थ इनसे भी सिद्ध नहीं हो पाता और वे ब्रक्षों की अंदाधुन कटाई करते हैं और उनके अस्तित को ही समाथ करते हैं यदि हमें पेड़ पौधों की घरेलू कारियों के लिए जरुरत होती है तो हम एक प्रक्ष काट कर दो प्रक्ष लगा दे तो हम अपनी जरुरत को पूरा करके भी पेड़ पौधों को बचा सकते हैं पेड़ पोधों से हमें अनेक प्रकार की जड़ी बूटियां प्राप्त होती है, तथा जीवन में हर बड़ी से बड़ी बिमारी का इलाज हम लोग कर सकते हैं, इसलिए पेड़ पोधों की रक्षा मानव जीवन के अस्तित्त की रक्षा है, इनें बचा कर हम अपना जीवन और निरोग्य बना सकते हैं मानव जीवन प्रकर्ती पर निर्भर है मानव जीवन का आवास प्रकर्ती है मानव जीवन के लिए सबसे महतपूर्ण योगदान प्रकर्ती का होता है प्रकर्ती से मनुष्य जीवन हर समय घिरा रहता है जिसमें पेड़ पौधे मुख्या है पेड़ पौधे मुख्या रूप से शुद्ध वायू देते हैं और बदले में हानिकारक वायू कारवन डाय ओक्साइड को ब्रहन कर प्रदूशन को कम करते हैं पेड़ प्रकृति का एहम हिस्सा है प्रकृति के साथ-साथ यह हमारे जीवन का भी महत्व पूना गया है यह हमारे मित्र हैं यह हर समय हमारा स्थयोग करते हैं इसके बदले में हमसे कुछ भी नहीं मागते हैं पर इस समय के लोग उनके महत्व को भूलते जा रहे हैं इनके द्वारा हम अपने जीवन का यापन कर सकते हैं बेड़ पौधे हमारे ही नहीं बलकी अन्य प्र्याणियों के लिए भी सुरक्षा कवज के रूप में कारे करते हैं बेड़ पौधे हमारे चारो और के वातवरण को हरा भरा बना देते हैं इस ब्रह्मांड में पृत्वी एक मात्र ऐसा ग्रह है जहां जीव वजूद मौझूद है यानि पृत्वी पर जीवन का मुख्यकारण पेड़ पौधे हैं जो अन्य ग्रहों पर पस्तित नहीं है पेड़ पौधो को हरा सोना क्याते हैं पेड़ पौधे भगवान का दूसरा रोप है जो हमें जीवन देते हैं पेड़ पौधो का हमारे जीवन में विशेश प्रभाव देखने को मिलता है आस्ता के संसार में ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो पेडों से बढ़कर है प्रकृति के इस अनमोल उपहार का कर्ज हम कभी नहीं चुका सकते पता हम इनका संरक्षन करके इनका रिण कम कर सकते है तो आईए दोस्तों प्रक्ष लगाएं जीवन बचाएं आशा करता हूँ आपको ये एपिसोद पसंद आये होगा ये एपिसोद आपको कैसा लगा आप जादा से जादा कमेंट्स करके बताएं ताकि मैं अपने इन प्रकृतिक एपिसोड को और अधिक प्यूगी बनाओ एवं रोमान्चक बनाओ धन्यवाद